Hello Friends, आज हमारे पास डिवाल्ट का एक एयर ब्लोअर है जिसका Armature ख़राब हो गया है, लेकिन मेरे पास ये Armature नहीं है तो हम इसमें आज ब्लैक एंड डेकर कंपनी का Armature डालेंगे, जो लगभग डिवाल्ट के एयर ब्लोअर के सेम सेम ही होता है। ये देखिए, ये ब्लैक एंड डेकर कंपनी का है। तो चलिए शुरू करते हैं। Armature निकालने से पहले कार्बन निकालना होगा इसका। किसी भी चीज़ का Armature निकालने से पहले हमें कार्बन निकाल लेना चाहिए। ये देखिए, ये कार्बन है और अब इसके दूसरे साइड का भी कार्बन हम निकाल लेते हैं। देखिए, दोनों कार्बन निकल गया। अब हमें इसका Armature चेंज करने के लिए ऊपर का ये चार स्क्रू खोलना पड़ेगा। तो हम चलिए फटाफट खोल लेते हैं इसे। स्क्रू निकालने के बाद इसे ओपन कर लें और अब हमें सबसे पहले ये फ़ैन खोलना है, फ़ैन निकालना है। तो फ़ैन के ऊपर एक नट लगा हुआ है जो दस नंबर के स्पैनर से खुलेगा, तो हम पहले इसे खोल लेते हैं। देखिए, नट निकालने के बाद ये फ़ैन इतनी आसानी से बाहर आने वाला नहीं है, ये चल के चल के थोड़ा जाम हो जाता है। तो इसके लिए हमने दूसरा रास्ता एक निकाला है। फ़ैन के नीचे का स्क्रू खोलने के लिए हमने यहाँ पर एक स्क्रू के जगह में ही एक होल बना दिया है ताकि हम फ़ैन के नीचे का स्क्रू खोल सकें। देखिए, यहाँ पर ये एक छोटा सा होल है, इस होल से ही हम ब्लोअर के चारों साइड का स्क्रू खोल लेंगे। चारों स्क्रू खोलने के बाद इसे कंप्लीट बाहर निकाल लें। यहाँ पर ये कट है, इस कट का ध्यान रखें ताकि फिर डालने में आसानी हो। देखिए, इस तरह से ये पूरा बाहर आ जाता है। अब सबसे पहले इसमें से हमें Armature निकालना है, तो इसको थोड़ा सा ताकत से खींचेंगे तो बाहर आ जाएगा। हिला करके इसको इस तरह से खींचे तो बाहर आ जाएगा थोड़ी देर में ही। ये देखिए, आ गया है। इसे रख देते हैं साइड में और अब नया Armature निकाल लेते हैं। ये देखिए, ये नया Armature है। डिवाल्ट के ओरिजिनल Armature और ब्लैक एंड डेकर के इस Armature में ज़्यादा कुछ फ़र्क नहीं है। बस ये है कि डिवाल्ट का ओरिजिनल Armature होता तो इसमें यहाँ पर ऊपर में बेयरिंग, वाशर और पिन के साथ में आता, जबकि ब्लैक एंड डेकर के इस Armature में ऐसा कुछ नहीं है। इसमें हमें बेयरिंग और वाशर डालना पड़ेगा और उसके ऊपर पिन की जगह पर हमें कीले का इस्तेमाल करना पड़ेगा। बस ये फ़र्क है। तो चलिए पहले हम इसमें बेयरिंग, वाशर और पिन डाल देते हैं। बेयरिंग यहाँ इसमें बहुत ईजी में जाता है, हाथ से ही दबा के थोड़ा सा पुश करेंगे तो चला जाएगा। उसके बाद वाशर इसमें से निकालना पड़ेगा, तो हम इसको वाशर को निकाल लेते हैं इसमें से पिन निकाल करके। वाशर हमने निकाल के नए वाले में डाल दिया है और अब हम इसका पिन डालेंगे। पिन के लिए हम इस कीले का यूज़ करेंगे। ये इसके अंदर आराम से चला जाता है। थोड़ा टाइट भी रहेगा तो अच्छा था, लेकिन ये फ्री में जा रहा है, कोई बात नहीं है। अब इसको हम कटर से कटिंग कर लेंगे पिन के साइज़ का और इसको हम डाल देते हैं पिन की जगह पर। ये पिन मैंने कटिंग कर लिया, इसको फ़ैन की घाट में डाल के चेक कर लेते हैं जहाँ पर ये पिन बैठेगा। लगता है थोड़ा बड़ा हो गया, इसको थोड़ा सा और कटिंग कर लेते हैं। हाँ, अब ये बराबर है। चलिए अब Armature को ब्लोअर में डाल देते हैं। ब्लोअर के नीचे में बेयरिंग का घाट है, उस बेयरिंग के घाट में बेयरिंग बराबर बैठना चाहिए।
Armature डालने के बाद उंगली से इस तरह से घुमा के देख लें इसे कि फ्री में घूम रहा है या नहीं। ये तो फ्री है अभी। चलिए इसके ऊपर का बॉडी अब हम डाल लेते हैं। बॉडी डालने के लिए यहाँ पर मार्किंग है, उस मार्किंग के हिसाब से ही डालेंगे। बॉडी डालते वक्त थोड़ा सा प्रेस करना होगा क्योंकि बेयरिंग जो है वो अपनी घाट में बराबर बैठना चाहिए। ये बैठ गया लगता है। अब इसका स्क्रू डाल लेते हैं। चारों स्क्रू अच्छे से टाइट करने के बाद इस Armature को एक बार फिर से घुमा के चेक कर लें कि ये Armature अभी भी फ्री में घूम रहा है या नहीं। ऐसा तो नहीं कि बंद करने से कहीं टाइट हो गया है। देखिए बिल्कुल फ्री है ये। देखिए पिन मैंने निकाला हुआ था, पिन को अब डाल देते हैं Armature में और अब इसके ऊपर फ़ैन डालेंगे। फ़ैन डालने से पहले उसका घाट देखें कि वो पिन में जाके बराबर बैठना चाहिए, तो ही वो घूम पाएगा सही से। फ़ैन को निकालते वक्त थोड़ा सा प्रॉब्लम होता है, लेकिन डालने के टाइम में इजी है, ये अंदर चला गया और फ्री भी है। इसके ऊपर एक नट है, नट डाल लेते हैं हम। नट टाइट करने के बाद बॉडी का कवर भी डाल लें। उम्मीद है ये वीडियो आपको पसंद आया होगा। वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें।